गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, इन दिनों विंटर सीजन के पौधे लगाए जा रहे हैं और सभी लोग, लोगों ने अपने घर में कुछ ना कुछ ज़रूर लगाया होगा। कुछ लोगों ने सीडलिंग खुद से तैयार की होगी और कुछ मार्केट से ही, नर्सरी से ही लाए होंगे। तो मैं आज उन्हीं पौधों के बारे में कुछ उनके नाम शेयर कर रही हूँ जिससे आप अपने गार्डन में ये सब पौधे ऐड करके अपने गार्डन को खूबसूरत बनाएँ। दोस्तों, हम सभी दोस्तों में कुछ लोग तो ऐसे हैं जो सभी कुछ जानते हैं, लेकिन कुछ जो बिगिनर्स हैं उनको अभी भी नहीं पता कि विंटर के फ्लावर्स कौन-कौन से होते हैं। तो आज उसी की के बारे में मैं बात करूँगी और उसी की वीडियो मैं लेकर आई हूँ। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी। कमेंट में लिखना ना भूलिएगा कि मेरा, मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, ये सब मेरे कुछ अभी जो मैंने फ्लावर्स लगाए हैं उनके उनकी क्लिपिंग है। ये इम्पेशेंस का फ्लावर है, देखिए कितनी हेवी फ्लावरिंग होती है। उसी तरह से जितने भी विंटर फ्लावर हैं इन दिनों काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और गार्डन हर जगह रंगीन हो जाता है और कलरफुल हो जाता है और खूबसूरती बिखेरता हुआ ये विंटर गार्डन पूरे साल का सबसे खूबसूरत माहौल पैदा करता है। तो देखिए मैंने भी थोड़े बहुत सीडलिंग लगाए हैं, लेकिन अभी हम मुझे मुझे भी कई सारे लगाने हैं। तो विंटर फ्लावर्स में सबसे खूबसूरत पौधा पौधा पिटूनिया का होता है। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत और रंगीन होते हैं। दूसरा नाम मैरीगोल्ड का है, जो सभी को कोई जानते हैं। इसमें बड़े बड़ी वैरायटी भी होती है और छोटी मिनिएचर वैरायटी जिसको फ्रेंच मैरीगोल्ड कहते हैं। और ये अगला नाम कैलेंडुला का है। कैलेंडुला सबसे ज़्यादा लगाया जाने वाला पौधा है, जो मेडिसिनल वैल्यू के लिए भी जाना जाता है। इसके भी कई सारे कलर हैं। ये है डॉग फ्लावर। इसकी इस, इसके इतने खूबसूरत कलर और फ्लावर्स होते हैं कि पूछिए मत। ये भी काफ़ी पॉपुलर पौधा है और काफ़ी सारे कलर में आता है। इसकी एक स्टॉक निकलती है और बहुत ही खूबसूरत लगती है। और ये सिनेरेरिया है, ये थोड़ा छाँव में चलने वाला पौधा है, लेकिन हेवी ब्लूमिंग इसमें होती है दोस्तों, और इतनी ब्राइट कलर होते हैं कि कहना नहीं। और अगला नाम ये इम्पेशंस जो मैंने लगा रखा है, इसमें भी चार पांच कलर होते हैं। मेरे पास चार कलर हैं अभी, लेकिन ठंड में इतनी सारी ब्लूमिंग होती है और बस एक बार लगा दीजिए, इसमें कुछ भी केयर की ज़रूरत नहीं है। और चार पाँच महीने तो आराम से ये चलता रहता है और इसकी कटिंग से भी पौधे लग जाते हैं। सो अभी भी इसको आप लाइए और कटिंग छोटी-छोटी काट के लगा लीजिए तो ज़रूर लग जाएंगे और कई सारे पौधे भी बना सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर, इसमें भी वैरायटी भी बहुत सारी होती है। और एक छोटी वैरायटी होती है स्टार इम्पेशंस भी होता है, इसमें डबल कलर होता है। तो इस तरह से ये पौधा अपने आप में बहुत ही खूबसूरत है। अगला नाम बहुत ही पॉपुलर पैंजी का है। ये तो तितलियों के समान इसका फ्लावर होता है दोस्तों, और इसके भी फूल काफ़ी ब्राइट होते हैं जितने भी कलर हैं, और देखने में लगता है जैसे तितलियां ही हमारे गार्डन में उतर आई हों। अगला नाम गजनिया का है। ये तो बहुत ही हार्डी प्लांट है और बहुत सुंदर ब्राइट कलर में इस, इसके फूल होते हैं और बंच में ये खिलने वाला पौधा फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखता है अपने गार्डन में। और अगला नाम एलाइसम का है, जो छोटे छोटे नन्हे फूलों के लिए जाना जाता है और इसमें खुशबू भीनी भीनी होती है, इस पूरा गार्डन खुशबूदार हो जाता है और इसमें भी कई सारे कलर आते हैं दोस्तों। और अगला नाम ये डालिया का है। डालिया बड़े बड़े फूलों के लिए जाना जाता है, लेकिन इसकी मिनिएचर वैरायटी भी होती है जिसको पॉम पॉम कहते हैं। खूब सारे कलर में ये अवेलेबल होता है। और ये है हमारा डेजी, इसमें भी कई सारे कलर है, लेकिन हमारे यहाँ दो ही कलर में आते हैं, एक पर्पल एक वाइट, लेकिन काफ़ी सारी फ्लावरिंग इसमें होती है और गार्डन फूलों से भर जाता है। ये स्वीट विलियम का फ्लावर है। ये बंच में खिलने वाला बॉल नुमा इसका बंच होता है और बहुत ही खुशबू के साथ ये फूल खिलता है। अगला नाम इसी की जाति का कार्नेशन का है। कार्नेशन भी बहुत खूबसूरत फूलों के लिए जाना जाता है और कट फ्लावर के लिए इसको यूज़ किया जाता है बुके में। ये देखिए कितना खूबसूरत है। ये डैंथस फैमिली का ही पौधा है, लेकिन डबल पेटल में ही खिलता है। और ये एस्टर है। एस्टर में भी दो तीन कलर ऐसे ब्राइट होते हैं और काफ़ी सारी फ्लावरिंग के लिए जाना जाता है। और जैसे इसके फ्लावर जरबेरा के टाइप के होते हैं। कलांचो है। कलांचो में दो तरह की वैरायटी होती है, एक सिंगल पेटल एक डबल पेटल। सिंगल पेटल देसी वैरायटी है और वो हाइब्रिड वैरायटी है जो डबल पेटल की होती है। इसमें सारे, इसमें भी कई, कई सारे कलर होते हैं। ये सेकुलेट वैरायटी का पौधा है। ये देखिए चार पांच वैरायटी है, डबल कलर में भी आता है, मिक्स कलर में भी। ये है साल्विया। साल्विया तो कलर ऐड करने के लिए जाना ही जाता है। इसके रेड फ्लावर बहुत सुंदर कलर ऐड करते हैं और काफ़ी हार्डी प्लांट है और चार पाँच महीने के लिए बना रहता है आपके गार्डन में। ये है जिरेनियम। जिरेनियम भी बंच में खिलने वाला एक बहुत सुंदर पौधा है। इसको अगर अच्छे से देखभाल की जाए तो सालों भर इसका पौधा रह जाता है और कटिंग से भी बहुत आसानी से लग जाता है। अगला नाम बहुत ही खूबसूरत बिगोनिया का है। इसमें भी कई सारे कलर है और ये भी सेकुलेंट ग्रुप का पौधा है। इसको पानी कम चाहिए और इसकी भी कटिंग लगाएं तो ज़रूर लग जाती है। और ये देखिए कितना खूबसूरत है इसका पौधा। अगला नाम बहुत ही सुंदर और बहुत ही पॉपुलर डैंथस का है, जिसके भी छोटे छोटे फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, पूरे गमले को भर देते हैं। और इसकी भी कटिंग बड़े आराम से लग जाती है और इसकी जितनी भी पिंचिंग करेंगे उतना ही ज़्यादा फ्लावर निकलेगा। तो इसको भी ज़रूर ऐड ऐड करें। ये सिंगल पेटल डबल पेटल में ज़रूर मिल जाता है। तो ये थे कुछ पौधों के नाम जो आप अपने विंटर गार्डन में ज़रूर ऐड करें और बहुत ही खूबसूरत फूलों के लिए, फूलों से आपका गार्डन भर जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
क्योंकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको उसी से मिलेगी। और अपने दोस्तों के साथ खूब सारा शेयर करें। कमेंट में लिखना ना भूलें कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो आज इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Okay, bye bye my friends, thanks for watching, happy gardening.